आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is, among five person P, Q, R, S and T, each has different height. Only two persons are shorter than S. T is the shorter than S but taller than R. Then one who is second tallest among them is of 158 centimeter. Which of the following statement is definitely true with respect to the given information? Okay, options given are R is definitely 150 centimeter, none of the given statement is true, T is shorter than S and Q is shorter than S. Okay, तो देखिए बहुत सिंपल सी बात है, यहाँ पे आपको गिवन है कि फाइव पर्सन्स हैं, उनकी height डिफरेंट है। ओके, कोई भी दो पर्सन सेम height के नहीं है, और उसके बाद गिवन है कि S से नीचे सिर्फ दो लोग आते हैं। That means अगर मैं बोलूँ कि टॉलेस्ट नंबर जो है वो वन है, उससे नीचे टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फिफ्थ, ये है height का डिक्रीजिंग लेवल, मतलब फाइव की height सबसे कम होगी और फर्स्ट की height जो है वो सबसे ज़्यादा होगी। तो यहाँ गिवन है मुझे कि S से नीचे सिर्फ दो लोग आते हैं, तो इसका मतलब S तो थर्ड नंबर पे आ गया। अब इसके नीचे दो लोग आएंगे, देखते हैं कौन कौन। यहाँ लिखा है T is shorter than S but taller than R। इसका मतलब क्या हुआ, T जो है वो S से छोटा है लेकिन R से बड़ा है, तो ऑब्वियसली T fourth पे ही आएगा। क्यों? क्योंकि S के नीचे सिर्फ दो ही लोग आते हैं। Now first and second पे कौन आएगा, P आएगा या Q आएगा, ये मुझे अभी डिफाइन नहीं है। Then one who is second tallest among them is of 158 centimetre, लेकिन जो सेकंड टॉलेस्ट है उसकी height मुझे गिवन है 158 सेंटीमीटर। अब देखिए या तो यहाँ P आएगा या Q आएगा। अगर यहाँ P आ गया तो फिर यहाँ Q आ जाएगा, और अगर यहाँ पे P आ गया तो फिर यहाँ Q आ जाएगा। ये मुझे क्वेश्चन में डिफाइन नहीं है कि कौन कहाँ आएगा, बट हाँ इतना पता है जो भी यहाँ आएगा उसकी height होगी 158 सेंटीमीटर। Now question देख लेते हैं। क्वेश्चन में बोला है कौन सा स्टेटमेंट डेफिनेटली ट्रू है। बात करते हैं R is definitely 150 centimetre. तो देखिए R की height कितनी होगी इसके बारे में हम कमेंट नहीं कर सकते, क्योंकि हमें सिर्फ सेकंड की height दी है और सेकंड भी हमें पता नहीं कि वो कौन है। None of the given statement true, बाकी के स्टेटमेंट देख लेते हैं। T is shorter than S, तो ऑब्वियसली देखिए यहाँ खुद ही लिखा है T is shorter than S, तो ऑब्वियसली ये चीज तो डेफिनेटली ट्रू हो जाएगी ना। तो my right choice will be option third. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।